Flipkart से बजाज कार्ड से ईएमआई पर मोबाइल कैसे ले। दोस्तों, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है और अगर आप फ्लिपकार्ट से कोई भी मोबाइल को ईएमआई पर लेना चाहते हैं तो आपके पास बेस्ट ऑप्शन है Bajaj Finserv EMI card, जहां से आप फ्लिपकार्ट से बिना क्रेडिट कार्ड के कोई भी मोबाइल को ईएमआई पर ले सकते हैं। यहां पर आप Bajaj Finserv EMI card को बनाकर भी ले सकते हैं। अगर आपके पास पहले से भी है तो आप फ्लिपकार्ट से ईएमआई पर सामान को ले सकते हैं। अगर आपके पास Bajaj Finserv EMI card नहीं है तो मैं आपको वो भी बताऊंगा कि कैसे आप Bajaj Finserv EMI card बनाकर फ्लिपकार्ट से बिना क्रेडिट कार्ड के ईएमआई पर मोबाइल को ले सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं प्रूफ कि यहां पर प्रूफ क्या है। तो यहां पर मैं मोबाइल पर आ चुका हूं, मैंने रियलमी का एक मोबाइल सर्च किया है। यहां पर मैं क्लिक करता हूं नो कॉस्ट ईएमआई के ऊपर। अब यहां पर आप देख पा रहे होंगे Bajaj Finserv EMI card का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप तीन महीना और छह महीनों के लिए ईएमआई पर मोबाइल को ले सकते हैं। इसमें आपको एक भी रुपया इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है। अगर आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू लेते हैं तो उसमें आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है, लेकिन Bajaj Finserv EMI card में आपको एक भी रुपया इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है। चलिए मैं आपको अब जो है प्रोसेस बताता हूं कैसे आप Bajaj Finserv EMI card से फ्लिपकार्ट से ईएमआई पर सामान को ले सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि फ्लिपकार्ट से बजाज फाइनेंस कार्ड से यानी कि Bajaj Finserv EMI card से ईएमआई पर आप कोई भी सामान या कोई भी मोबाइल को कैसे ले सकते हैं। और अगर आपके पास Bajaj Finserv EMI card नहीं है तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। मैं आपको Bajaj Finserv EMI card बनाने का तरीका भी वीडियो के एंड में बता दूंगा। देखिए, सबसे पहले आपको फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को ओपन करना है और जो भी मोबाइल आपको लेना है वो आप यहाँ पर सर्च करेंगे। जैसे कि मैं रियलमी का कोई मोबाइल सर्च कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारा मोबाइल आ चुका है। जैसे कि मुझे ये जो, ये जो मोबाइल है फाइव जी मोबाइल रियलमी का, इस मोबाइल को मुझे ईएमआई पर लेना है, क्रेडिट कार्ड मेरे पास नहीं है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूं पहले मोबाइल के ऊपर। अब देखिए इस मोबाइल का जो प्राइस है मैं आपको दिखाता हूं, छह एक सौ अट्ठाईस जो स्टोरेज के साथ आता है मोबाइल और आठ एक सौ अट्ठाईस के साथ। अगर मैं इसको लेता हूं तो इसका प्राइस यहां पर बताया गया है चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये मोबाइल का प्राइस पड़ेगा। ठीक है, अब आपको सिंपल से क्या करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है बाय नाउ का, बाय नाउ के ऊपर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद आपको स्किप एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, प्राइस वगैरह देखने को मिल जाएगा और एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर कंटिन्यू का, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपका ऑप्शन आएगा पेमेंट का, जो कि लास्ट ऑप्शन है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाता है no cost EMI on Bajaj Finserv का। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको Bajaj Finserv EMI card के बारे में सब कुछ डिटेल्स में मिल जाएगा, जिसको आप रीड कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ईएमआई यानी कि इजी इंस्टॉलमेंट का। सबसे पहले तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर कंटिन्यू का। कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब मैं आपको Bajaj Finserv EMI card के बारे में बताता हूं क्या है Bajaj Finserv EMI card और कैसे लेना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा सारा कुछ क्रेडिट कार्ड वगैरह का भी, और ऊपर में ही ऑप्शन मिलेगा बजाज फिनसर्व का नो कॉस्ट ईएमआई का। सबसे पहले आपको Bajaj Finserv ईएमआई को यानी कि बजाज फिनसर्व को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करेंगे आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहां पर आपको दो ऑप्शन चूज करने को मिलेगा। एक ऑप्शन मिलेगा आपको तीन महीनों के लिए, यानी कि तीन महीनों के लिए आप Bajaj Finserv EMI card से ईएमआई पर इस मोबाइल को यानी कि कोई भी सामान को ले सकते हैं। और यहां पर छह महीनों का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अगर आप तीन महीनों के लिए ईएमआई पर सामान को लेते हैं तो पर मंथ आपको पांच हजार सोलह रुपये का ईएमआई देना होगा, यानी कि पैसा आपको देना होगा। पर मंथ ईएमआई जो आपका बनेगा वो बनेगा पांच हजार सोलह रुपये। अगर आप छह महीनों के लिए लेते हैं तो यहां पर आपका जो ईएमआई बनेगा वो बनेगा दो हजार पांच सौ आठ रुपये। और यहां पर आपका जो इंटरेस्ट है वो आपको एक भी रुपया नहीं देना होगा। नो कॉस्ट ईएमआई पर आपको Bajaj Finserv EMI card से Flipkart से सामान मिल जाएगा। मोबाइल अगर लेना चाहते हैं तो मोबाइल आपको मिल जाएगा। एज एग्जाम्पल आप छह महीनों के लिए लेना चाहते हैं तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे मोबाइल का जो प्राइस है वो वही है चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये और पैकेजिंग चार्ज आपको उनपचास रुपये देना होगा। टोटल अमाउंट आपको पंद्रह हजार अड़चालीस रुपये चुकाना होगा। ईएमआई पर छह महीनों तक के लिए आपको ईएमआई पर मिल जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है, ईएमआई प्लान को चूज करना है और उसके बाद चूज प्लान के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहां पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा कार्ड नंबर डालने का। आपको क्या करना है, जो आपका Bajaj Finserv EMI card है उसमें आपका कार्ड नंबर रहता है, वो कार्ड नंबर यहां पर डालेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी रिसीव होगा, ओटीपी डालेंगे और प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करके आप ऑर्डर को कंफर्म कर लेंगे। उसके बाद आपका जो सामान है, जैसे कि मैं यहां पर मोबाइल को ऑर्डर कर रहा हूं तो ये जो मोबाइल है मेरा दो या तीन दिन के अंदर घर पर डिलीवर हो जाएगा और उसके बाद ईएमआई जो है मेरा वो मेरे Bajaj Finserv EMI card से काट लिया जाएगा, ठीक है। जो मेरा ईएमआई मैंने सेट करा है, जैसे कि दो हजार पांच सौ आठ रुपये सेट करा है, तो ये ईएमआई मेरा पर मंथ काटते रहेगा, ठीक है। इस प्रकार से आप जो है Bajaj Finserv EMI card के थ्रू Flipkart से ईएमआई पर सामान को ले सकते हैं। अब अगर आपके पास Bajaj Finserv EMI card नहीं है तो आप कार्ड को बनाकर कैसे ले सकते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा, बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो देखिए यहाँ पर आपको सिंपल से कुछ नहीं करना है, कार्ड नंबर डाल के प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करके ओटीपी सबमिट कर देना है। ओटीपी सबमिट करते ही आपका ऑर्डर यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा और आपके डिलीवरी एड्रेस तक आपका जो ऑर्डर है वह दो से चार दिनों के अंदर डिलीवर हो जाएगा और आपका जो ईएमआई है वो आपके पर मंथ आपके अकाउंट से काट लिया जाएगा। Bajaj Finserv EMI card में जो आपका बैंक अकाउंट ऑटो डेबिट रहता है उससे ऑटो डेबिट कर लिया जाएगा, ठीक है। अब Bajaj Finserv EMI card अगर आपके पास नहीं है तो कैसे बनाकर आपको ईएमआई पर सामान लेना है, चलिए वो भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूं।
तो देखिए, अगर आपके पास Bajaj Finserv EMI card नहीं है और अगर आप ईएमआई पर सामान लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले मैंने आपको इस वेबसाइट का लिंक दे दिया है, जिसमें आपको क्लिक करके यहां पर आ जाना है। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। यहां पर आप आएंगे, जहां पर आपको Bajaj Finserv EMI card बनाने का प्रोसेस मिलेगा। जैसे कि आपको सबसे पहले क्या करना है, यहां पर आपको मोबाइल नंबर डाल के नेक्स्ट करना है, ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल देंगे, अपना पैन डिटेल्स डालकर आपका आधार कार्ड से केवाईसी कंप्लीट कर लेना है। आपका Bajaj Finserv EMI card आपका बनके तैयार हो जाएगा। यहाँ पर आपको डिजिटल कार्ड मिल जाएगा, जिसमें आपका ये जो कार्ड नंबर रहता है, इस कार्ड नंबर से आप ईएमआई पर शॉपिंग कर पाएंगे, जो मैंने आपको प्रोसेस बताया है। Bajaj Finserv EMI card में आपको दो लाख रुपए तक का लिमिट मिलता है, जिससे आप ईएमआई पर कहीं भी शॉपिंग कर सकते हैं। इसका यूज आप ऑनलाइन और ऑफलाइन कर सकते हैं। इस कार्ड का यूज आप इन सारे वेबसाइट पर कर सकते हैं, जैसे कि अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, विजय सेल्स, क्रोमा, उसके बाद यहां पर आपका Reliance digital, Make My Trip, Bajaj mall, Bajaj electronics, Big Bazaar और होम टाउन जैसे वेबसाइट पर कर सकते हैं। इसके अलावा आप बजाज पार्टनर स्टोर पर भी ऑफलाइन इस कार्ड का भी यूज आप कर सकते हैं। तो अगर आपका Bajaj Finserv EMI card नहीं है तो सबसे पहले आपको Bajaj Finserv EMI card बनाने के लिए इस वेबसाइट पर आना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मैंने दे दिया है। तो इस प्रकार से आप Bajaj Finserv EMI card से Flipkart से कोई भी सामान को नो कॉस्ट ईएमआई पर यानी कि बिना इंटरेस्ट के ले सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।